Hello my dear friend, welcome exam Guru ji. तो आज की जो नोटिफिकेशन निकली हुई है वो निकली हुई है गोवा गवर्नमेंट ऑफ गोवा की ओर से। यहाँ पर असिस्टेंट इंजीनियरिंग और जेई के लिए वैकेंसी निकली हुई है। यहाँ पर हम सारे ही फैक्टर डिस्कस करेंगे कौन सा स्टेट वाला अप्लाई कर सकता है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, डेट क्या है इसकी और कैसे आपको अप्लाई करना है, एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, सारे ही फैक्टर हम डिस्कस करेंगे। तो जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो फटाफट से अभी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले ताकि आपको जॉब से रिलेटेड भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो सब चलिए हम शुरू करते हैं आज की नोटिफिकेशन। तो ये नोटिफिकेशन निकली हुई है गोवा की ओर से। यहाँ पर इन्होंने जो नोटिफिकेशन निकाली हुई है असिस्टेंट इंजीनियरिंग PWD में निकाली हुई है, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट ने ये वैकेंसी निकाली हुई है। यहाँ पे हम सारी ही फैक्टर की बात कर लेते हैं कि कौन-कौन किसके लिए अप्लाई कर सकता है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे टेक्निकल असिस्टेंट की बात हो रही है। तो उस टेक्निकल असिस्टेंट में यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है 85 वैकेंसी यहाँ पे निकली हुई है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अनरिजर्व के लिए कितनी है, S C, S T, O B C, E W S, P W D and इन सभी के लिए आप देख सकते हैं कितनी कितनी वैकेंसी दी हुई है। अगर पे स्केल की अगर हम बात करें तो पैंतीस हज़ार से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये आपको मिलेंगे। क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो उसमें आपको डिग्री होनी चाहिए, नॉलेज ऑफ कौन की कौन कनी, तो इसका नॉलेज भी आपको होना ज़रूरी है। उसके बाद टेक्निकल असिस्टेंट मैकेनिकल की अगर हम बात करें तो इसमें भी ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेम ही रहेगी, लेकिन नंबर ऑफ वैकेंसी चौदह रहेगी। उसके बाद माइनिंग के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन माइनिंग में आपका होना चाहिए और इसमें एक ही वैकेंसी जो है निकली हुई है। उसके बाद हम यहाँ पे बात करते हैं technical assistant computer electronic information technology की। इसमें total number of vacancy thirty one है। इसमें भी आपको जो इंजीनियरिंग की डिग्री है वो आईटी में होनी चाहिए, यानी कि कंप्यूटर में होनी चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं Junior Engineer Civil की। Junior Engineer Civil की टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी एक सौ बासठ निकली हुई है। आपको देख सकते हैं कि किस कौन किस में अप्लाई कर सकता है। अगर हम जूनियर इंजीनियर की बात करें क्वालिफिकेशन की तो इसमें डिग्री और डिप्लोमा भी होगा आपके पास तो चलेगा। तो इनके डिग्री डिप्लोमा वाले दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए या फिर डिग्री होनी चाहिए, तब आप अप्लाई कर सकते हैं। मैकेनिकल की बात करें, इलेक्ट्रिकल की बात करें तो टोटल 51 वैकेंसी यहाँ पे निकली हुई है। कंप्यूटर की बात करें तो 24 यहाँ पे वैकेंसी जो है निकली हुई है। लेकिन यहाँ पे इन्होंने कंडीशन भी रखी हुई है कि आपको मराठी का नॉलेज है वो भी होना ज़रूरी है। और सिविल और उसमें बात करें तो नॉलेज ऑफ कोंकणी का नॉलेज आपको होना ज़रूरी है। ये चीज़ यहाँ पे इम्पोर्टेंट है। उसके बाद एज लिमिट जो होती है वो 45 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, लास्ट डेट जो है वहाँ से लेकर।
तो आपको अप्लाई कैसे करना है? आपको जो अप्लाई करना है वो एप्लीकेशन फॉर्म जो होगी वो ऑनलाइन ऑनलाइन फिलअप नहीं होगी। आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर जाकर आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और उसको फिलअप करके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आप जो लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो सताईस नौ, यानी कि आज सात तारीख हो चुकी है, आज से एप्लीकेशन फिलअप जो है होना शुरू हो गया है और सताईस तक ये लास्ट डेट है। तो आप जो जो अप्लाई करना चाहते हैं वो अप्लाई इस डेट तक वो कर सकता है। तो ये यहाँ पर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। ये दो तीन वेबसाइट हैं, तो इन वेबसाइट पर जाकर आपको कहाँ पर एप्लीकेशन को सेंड करना है उसके बारे में भी बताया गया है। तो ये चीज़ जब भी आप एप्लीकेशन को फिलअप करते हो तो ये सारी चीज़ें जो आपको आपके पास होनी चाहिए, अब तभी अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई आप किसी और स्टेट से हैं, गोवा से नहीं है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जब आप जो है इंटरव्यू में पास हो जाते हैं उसके बाद आपके रिजेक्शन के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। क्योंकि यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट मांगे गए हैं, जब आप किसी टेस्ट को पास कर लेते हैं तो उसके बाद उन्होंने बोला कि आपके पास वैलिड पंद्रह ईयर का सर्टिफिकेट होना चाहिए स्टेट ऑफ गोवा का, तो बर्थ सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए। तो यानी कि गोवा स्टेट वाले ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, बाकी और अप्लाई नहीं कर सकता है। तो ये चीज़ इन्होंने मांगी हुई है। अगर एज लिमिट की बात करें तो पैंतालीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आपको यहाँ पे थोड़ी बहुत छूट जो है वो मिल जाती है, किस किस को कितनी मिलती है ये तो सभी को पता है कि हमें कितनी छूट मिल सकती है। तो यहाँ पर आपको एक रिटन टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट के बेस पर ही आपकी सिलेक्शन जो है होगी। हंड्रेड मार्क्स का होगा, चाहे सिविल हो चाहे इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल जो भी हो, सारा हंड्रेड मार्क्स का होगा। उसके बाद आपका जो क्या होगा, आपके डॉक्यूमेंट जो होंगे वो वेरीफाई होंगे। डॉक्यूमेंट वेरीफाई के अकॉर्डिंग ही आपको जो है शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। तो ये छोटी सी जानकारी थी। अगर आपने हमारे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लो। तो ये एप्लीकेशन की फॉर्म है, इस तरह की दिखेगी। यहाँ पर आपको फ़ोटो जो अपनी लगानी है। तो यहाँ पर पोस्ट किसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कर रहे हैं Junior Engineer Civil है तो मैकेनिकल है तो इस तरह से सर, तो यहाँ पे आप पूरी जानकारी जो है लिख सकते हैं। पीडब्ल्यूडी या अपना नेम वगैरह यहाँ पे दिया हुआ है, सर नेम, नेम क्या है आपका, मिडिल नेम क्या है, उस तरह से जेंडर, फादर नेम, इस तरह से फुल फिलअप करके आप इस एप्लीकेशन को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एड्रेस लिखना अपना, आई जैसे कि भूपेंद्र कुमार सन ऑफ ऐसा ऐसा लिखकर आप इसको यहाँ पे फेथफुली सिग्नेचर और नेम आपको लिख करके एप्लीकेशन को सेंड कर सकते हैं बिफोर डेट्स। तो सताईस इसकी लास्ट डेट है, सताईस नौ इक्कीस को। तो उससे पहले पहले आप अप्लाई करना चाहता है कोई तो कर सकता है, लेकिन गोवा वाले ही अप्लाई करें, बाकी और अप्लाई ना करें, क्योंकि जब भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी तो यहाँ पे पंद्रह साल का आपके पास गोवा में रहने का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर कोई ऐसा है जो कि गोवा में ही रहता है, उसके पास वहाँ की सिटीजनशिप है तो वो अप्लाई कर सकता है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में।